हेलो स्टूडेंट, आज की क्लास में देखेंगे हम लोग COMPONENTS OF COMPUTER, COMPUTER के भाग। ठीक है, तो देखो कंप्यूटर के भाग को देखने से पहले हम देख लेते हैं उसका सामान्य परिचय। आज हम जिस कंप्यूटर का इस्तेमाल करते हैं उसे पीसी कहा जाता है। अगर कोई व्यक्ति आपसे यह प्रश्न करे कि पीसी क्या होता है, तो पीसी का शाब्दिक अर्थ होता है पर्सनल कंप्यूटर, अर्थात एक ऐसा कंप्यूटर जिसे कोई भी व्यक्तिगत तौर पर खरीद कर अपने लिए इस्तेमाल कर सकता है। केवल आईबीएम के द्वारा बनाया गया पर्सनल कंप्यूटर ही पीसी नहीं है, बल्कि एप्पल, मैकिंटोश जैसी कंपनी द्वारा बनाए गए पर्सनल कंप्यूटर भी पीसी के श्रेणी में आते हैं। आइए सबसे पहले देखेंगे कि एक कंप्यूटर किन किन तत्वों से मिलकर बना होता है। तो सबसे पहले देखते हैं सिस्टम कंपोनेंट। वर्तमान समय में इस्तेमाल होने वाला पर्सनल कंप्यूटर में साधारण और जटिल दोनों तरह के कंपोनेंट्स होते हैं। साधारण इन्हें इस तरह से कहा जा सकता है कि कई दशकों के विकास की वजह से बहुत से कंपोनेंट मिलकर एक इंटीग्रेटेड कंपोनेंट का निर्माण करते हैं, जिसकी वजह से कंप्यूटर के एक पार्ट्स का क्या होता है, निर्माण होता है। इसे जटिल इस तरह से कहा जाता है कि मॉडर्न सिस्टम के अंतर्गत ऐसे बहुत से फंक्शन जो जुड़ते जा रहे हैं जो पुराने सिस्टम में नहीं थे। वर्तमान समय में एक पर्सनल कंप्यूटर को असेंबल करने में जिन कंपोनेंट्स की ज़रूरत होती है वह निम्न प्रकार से होते हैं। ठीक है, मतलब ये सबको मिला के क्या बनता है, आपको एक कंपोनेंट्स बनता है। तो सबसे पहले देखते हैं हम लोग मदरबोर्ड। कंप्यूटर का सबसे ज़्यादा सर्किट इसी कंपोनेंट में होता है। इसमें ही रैम से लेकर हार्ड डिस्क जैसी सभी भाग को जोड़े जाते हैं। मतलब कंप्यूटर सिस्टम के सबसे ज़्यादा जो है किसमें होता है, मदरबोर्ड में। फिर देखो पावर, पावर सप्लाई, इसको बोलते हैं S M P S, switch mode power supply. यह कंपोनेंट कैबिनेट से जुड़ा होता है। इसके द्वारा ही समुच्चय कंप्यूटर में विद्युत की आपूर्ति होती है। इसकी क्षमता जो है वो 200 वाट से लेकर 250 वाट तक हो सकता है। तो ये आपका क्या हो गया, एस एम पी एस। ठीक है, उसके बाद देखो अगला है फ्लॉपी डिस्क। इसके ज़रिए आप फ्लॉपी में स्टोर डेटा कंप्यूटर में इनपुट कर सकते हैं और कंप्यूटर की हार्ड डिस्क में स्टोर डेटा फ्लॉपी में कॉपी कर सकते हैं। प्रारंभ में कितने इंच का होता था, तो 8 इंच का होता था। इसके बाद यह आकार कम होकर सवा पाँच इंच का हो गया और आजकल साढ़े तीन इंच की फ्लॉपी ड्राइव का इस्तेमाल किया जा रहा है। इसका डेटा स्टोर करने की क्षमता 1.4 मेगाबाइट से लेकर 2.88 मेगाबाइट तक हो सकती है। मतलब ये आपका ऑब्जेक्टिव में आ सकता है, तो इसको ध्यान लेना, ध्यान देना है आपको स्टोर करने की क्षमता। उसके बाद देखो हार्ड डिस्क, इसका इस्तेमाल कंप्यूटर में सेकेंडरी मेमोरी के तौर पर होता है और यह कंप्यूटर का सबसे भरोसेमंद स्टोरेज माध्यम है। वर्तमान समय में इसकी क्षमता गे-, गीगाबाइट से भी आगे निकल गई है। तकनीक की वजह से इसका आकार कम होते जा रहा है और डेटा स्टोर करने की क्षमता बढ़ती जा रही है।
तकनीक की वजह से इसका आकार क्या हो रहा है, कम होते जा रहा है और स्टोर, डेटा स्टोर करने की क्षमता जो है बढ़ती जा रही है। इसे कंप्यूटर की मदरबोर्ड में लगी लगी आई ई डी ई या स्केजी पोर्ट से जोड़ते हैं। तो आपका काम क्या है कि किस पोर्ट से हार्ड डिस्क को जोड़ा जाता है, तो स्केजी पोर्ट या आई ई डी ई पोर्ट, ये याद रखना। फिर अगला है कैबिनेट। कैबिनेट में ही motherboard, hard disk, floppy disk, C D ROM इत्यादि को असेंबल किया जाता है। पावर सप्लाई भी मदरबोर्ड में ही होता है। मतलब ये जो है कैबिनेट है, इसी कैबिनेट में सब चीज़ को क्या क्या किया जाता है, असेंबल किया जाता है। जैसे सबसे पहले बताया था मदरबोर्ड, मदरबोर्ड को भी इसी के बीच में क्या किया जाता है, रखा जाता है। उसके बाद देखो प्रोसेसर, प्रोसेसिंग के सभी काम इसके जरिए ही संपन्न होते हैं। आज हम जिस पेंटियम शब्द को अक्सर सुनते हैं वो वास्तव में एक प्रोसेसर का ही नाम है। इसे मदरबोर्ड में लगाया जाता है। ये डायग्राम में है आपका प्रोसेसर। उसके बाद अगला देखते हैं हम लोग रैम, रैंडम एक्सेस मेमोरी। इसे हम कंप्यूटर का दिमाग कह सकते हैं। इसे मदरबोर्ड में बनी मेमोरी स्लॉट में लगाया जाता है। इस समय कई तरह की रैम प्रयोग हो रही है, लेकिन सबकी सामान्य रूपरेखा एक जैसी होती है, जैसे आप चित्र में देख रहे हैं। तो ये क्या है सारा कंपोनेंट।